देखिए हम एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं अब EXERCISE-2.2 है CLASS 9th की। तो आप ध्यान से देखिएगा, इसमें find the value of the polynomial five x minus four x square plus three eight. X equal zero पर बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी, फिर एक्स इक्वल माइनस वन पर बताइए, फिर एक्स इक्वल टू पर बताइए, ठीक है। तो देखिए बच्चों ये इक्वेशन दे रखी है, इसको मैंने इक्वेशन वन मान लिया है और कहा है फर्स्ट में कि अगर एक्स इक्वल ज़ीरो पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या होगी। तो आप पुट कर लीजिए। देखिए पुट कैसे करते हैं, फाइव का फाइव और एक्स, फाइव एक्स का मीनिंग होता है फाइव इंटू एक्स, तो इंटू एक्स, एक्स की जगह क्या रखना है हमने ज़ीरो। इसी तरह माइनस फोर और इंटू में आपका क्या है ज़ीरो का स्क्वायर, क्योंकि एक्स के प्लेस पर क्या पुट करना है हमने ज़ीरो, तो ज़ीरो स्क्वायर और प्लस का प्लस और थ्री का थ्री एज इट इज़ आपका। आप देखिएगा बच्चों फाइव की ज़ीरो से मल्टीप्लाई हुई तो ज़ीरो, और ये ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो ही आना है, फिर ज़ीरो की फोर्स होगी तो ज़ीरो और प्लस थ्री, देन फाइनली आपका आंसर कितना है आपका ये थ्री आ गया, ठीक है। इसी तरह से आप देखिएगा सेकंड, सेकंड पार्ट में आप देखिएगा उसने क्या पुट कराया हमसे, put x is equals to minus one, ठीक है। क्या पुट कराया आपसे उसने, x is equals to minus one put कराया है। तो कहाँ पुट करेंगे हम इसको भी, फर्स्ट इक्वेशन में, इन फर्स्ट इक्वेशन। तो फर्स्ट इक्वेशन में हमने लिखा, तो आप देखिएगा फाइव और एक्स के प्लेस पर क्या लिखेंगे माइनस वन माइनस फोर और यहाँ पर भी माइनस वन का स्क्वायर और प्लस थ्री। अब आप देखिएगा बच्चों इसकी कैलकुलेशन, माइनस फाइव वन ज़ा फाइव, प्लस माइनस माइनस आ गया, माइनस फोर रहा आपका, और माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा आपका प्लस वन, क्योंकि जब माइनस का स्क्वायर होता है तो प्लस में आता है और वन का स्क्वायर वन ही होगा, और प्लस थ्री। तो अब आप ध्यान से देखिएगा माइनस फाइव और माइनस फोर वन ज़ा फोर और प्लस थ्री। हम क्या करते थे जो छोटी क्लासेस में कि माइनस फाइव और माइनस फोर यानी माइनस वालों को एक जगह प्लस कर लेंगे, तो कितना है माइनस नाइन और प्लस थ्री, तो कितना है आपका माइनस के सिक्स। और इसी तरह से आप इसका थर्ड पार्ट कर लीजिए। बस थर्ड पार्ट में क्या दे रखा है आपको, x is equals to two दिया है आपको। क्या दिया उसने, क्या पुट करना है इस बार हमने, x is equals to two in first equation, उस इक्वेशन में ही रखना है। इक्वेशन में आपको एक बार और याद दिला देता हूँ, ये रही आपकी five x minus four x square plus three. Five का फाइव रहेगा लेकिन एक्स की जगह टू रखेंगे, माइनस फोर का फोर रहेगा लेकिन एक्स की जगह टू रखेंगे और थ्री का थ्री। तो आप देखिएगा बच्चों कैसे पुट करते हैं हम। ऊपर दो क्वेश्चंस मैंने आपको अलग ही करके दिखा दिए हैं, बट फिर भी मैं ये वाला भी आपको करा रहा हूँ, अभी आपकी स्टार्टिंग है। ये देखिए जहाँ जहाँ आपका एक्स था वहाँ वहाँ पर आपका क्या पुट कर दिया मैंने टू, तो फाइव टू ज़ा टेन और माइनस फोर, और ये टू का स्क्वायर भी क्या है आपका फोर और प्लस थ्री। आप ये देखिए टेन और थ्री कितना हुआ थर्टीन, क्योंकि दोनों प्लस के हैं, और माइनस फोर फोर ज़ा कितना हो गया आपका सिक्सटीन। अब सिक्सटीन में से थर्टीन गए तो माइनस के कितना आया थ्री, ये आपका आंसर आ गया।
देखिएगा बच्चों, find P zero comma P one and P two for each of the following polynomials. इसमें भी आपने ये तीनों चीज़ें निकाल के बतानी है, इस वाले में भी आपने तीनों चीज़ें निकाल कर बतानी है, इस वाले में भी आपने तीनों चीज़ें और इसमें भी आपने बेटा तीनों चीज़ें निकालनी है। तो इसका मीनिंग ये हुआ, इसमें जब आप तीन चीज़ें निकालेंगे तो एक में तीन और चार में तो आपके बारह, एक तरह से बारह क्वेश्चन से छोटे छोटे आपके अपने आप में। तो बच्चों देखिएगा, पी वाई दे रखा है आपको और पी ज़ीरो पूछा है, तो आपने क्या करना है इसमें पी ज़ीरो, पी वाई से पी ज़ीरो फाइंड करना है। तो इसका मीनिंग ये हुआ, जहाँ पर वाई है वहाँ पर ज़ीरो पुट करिए, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर भी आप ज़ीरो पुट कीजिए और ये वन, तो आपका ज़ीरो का स्क्वायर क्या होता है, zero minus zero plus one, तो ज़ीरो से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका वन आ गया है ना। ज़ीरो को चाहे प्लस कर लीजिए माइनस कर लीजिए, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, आप ध्यान रखिएगा। अब आप देखिएगा, इसको मैंने ए मान लिया है ना, अब मैं बी पार्ट कर रहा हूँ फर्स्ट का, बी मतलब पी वन, तो आप देखिएगा पी वन बेटा आप क्या करेंगे, जहाँ पर वाई है वहाँ क्या पुट करना है वन इस बारी, तो वन स्क्वायर माइनस वन और प्लस वन, तो क्या आएगा ये वन से वन कैंसिल आपका प्लस माइनस का, और वन का स्क्वायर क्या हुआ वन आ गया। इसी तरह से आपका सी पार्ट यानी कि क्या फाइंड करना है आपने पी टू, तो आप देखिएगा पी टू कैसे फाइंड करेंगे, जहाँ पर वाई है वहाँ पर क्या पुट करेंगे टू, तो क्या किया मैंने वाई के प्लेस पर टू और स्क्वायर का स्क्वायर माइनस का माइनस और वाई के प्लेस पर टू प्लस का प्लस और ये वन का वन, तो आप देखिएगा ये कितना है टू टू ज़ा फोर और माइनस टू और प्लस वन, तो ये फोर में से टू गया कितना बचा टू, टू और वन कितना हुआ आपका थ्री, ये आपका फाइनल आंसर आ गया। इसका जो है सेकंड पार्ट, ठीक है, third part and fourth part, ठीक है, उनमें भी आप A B C A B C A B C लेकर करिएगा, वो आपके होमवर्क हो गए, ठीक है। इजी है बिल्कुल सेम, इसलिए छोड़ रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो मैं करा देता। देखिएगा बच्चों क्वेश्चन को, verify whether the following are zeros of the polynomial indicated against them. देखिए पॉलिनोमियल हुआ p x is equals to three x plus one और इसके अगेंस्ट यानी ये दे रखा है आपको एक्स इज इक्वल्स टू कितना माइनस वन अपॉन थ्री। इसी तरह यहाँ पर पी एक्स दिया हुआ है ये और एक्स की वैल्यू दी हुई है, यहाँ पर पी एक्स दे रखा है, यहाँ पर एक्स की दो वैल्यूज़ दी हुई है अलग अलग, एक्स इक्वल वन और एक्स इक्वल माइनस वन। तो हमने ये चेक करके बताना है कि इसके ज़ीरोस हैं या नहीं है, मतलब ये जो आपको दिया है अगेंस्ट में इसके, ठीक है, ये इसका ज़ीरोस है या नहीं है, ये इसका ज़ीरोस है या नहीं है, या ये और ये यानी वन और माइनस वन इसके ज़ीरोस है या नहीं है। तो इस टाइप से करने इसके कितने पार्ट्स हैं, एट पार्ट है। ज़ीरोस कहते किसको है, अगर ये पुट करने पर पूरी वैल्यू ज़ीरो आ जाती है, ये पुट करने पर पूरी वैल्यू ज़ीरो आ जाती है तो ये ज़ीरो है, अदरवाइज़ ये ज़ीरो नहीं है, और अगर ज़ीरो नहीं आती तो नहीं है ना, क्लियर है ना। चलिए देखते हैं। देखिएगा बच्चों मैंने फर्स्ट पार्ट ले लिया, ठीक है, देखिए ध्यान से, इसमें ये दिया है और इंडिकेटेड टर्म कितनी है? माइनस वन बाई थ्री। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, p minus one by three put कर रहा हूँ मैं, है ना। थ्री का थ्री देखिए और एक्स एक्स के प्लेस पर क्या पुट किया मैंने? माइनस वन बाई थ्री और प्लस वन। ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया मेरा, क्या है? माइनस वन और प्लस वन, तो ये ज़ीरो आया। तो यस, इसका यस का मीनिंग क्या हुआ आपका कि ये जो माइनस वन अपॉन थ्री है वो इसका ज़ीरो है, अदरवाइज हम क्या लिखते हैं? नो। ये देखिए इसका सेकंड पार्ट, तो इसमें हम क्या पुट करेंगे? फोर बाई फाइव। तो पी फोर बाई फाइव मैंने फाइंड करना है, तो जहाँ पर आपका एक्स है वहाँ पर हम क्या पुट करने वाले हैं? फोर बाई फाइव और माइनस पाई का पाई। ये फाइव से फाइव कैंसिल, आंसर कितना है? फोर माइनस पाई। तो ये क्या ज़ीरो है? ये ज़ीरो के इक्वल नहीं है, है ना। ये नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो का साइन होता है कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है, तो इसलिए क्या लिखा मैंने? नो। इसका मीनिंग ये हुआ कि फोर बाई फाइव इसका ज़ीरो नहीं है। देखिएगा बच्चों, थर्ड पार्ट मैंने होमवर्क में लिख दिया है। अब जो ये फोर्थ है वो मैं करा रहा हूँ आपको, है ना। तो इसमें क्या है, ये बताना है कि एक्स इक्वल माइनस वन पहले और फिर टू, दोनों को चेक करके बताना है कि ज़ीरोज़ इसके हैं या नहीं है। तो फर्स्टली मैंने क्या पुट किया? माइनस वन। तो ठीक है, माइनस वन पुट कर लेते हैं, ये माइनस वन प्लस वन, और यहाँ पर भी आपने क्या पुट किया? माइनस वन और minus two as it is. Minus one और प्लस वन क्या आएगा? ज़ीरो, और ये कितना है? माइनस थ्री। फिर ज़ीरो की मल्टीप्लाई किसी से भी होती है, ज़ीरो होता है ना। ज़ीरो की मल्टीप्लाई किसी से भी होती है, क्या आता है? ज़ीरो आता है। तो हमने क्या लिखा? येस, कि हाँ माइनस वन तो है। अब हम किसको पुट कर रहे हैं? टू को। टू भी तो चेक करना है भैया, इसमें माइनस वन भी दे रखा है, टू भी दे रखा है, दो दे रखे हैं आपको। तो अब टू पुट कर रहा हूँ मैं, तो एक्स के प्लेस पर टू पुट किया मैंने, टू प्लस वन और यहाँ पर two minus two, then two plus one कितना है? थ्री, और टू माइनस टू कितना है? ज़ीरो। तो ये भी कितना है? ज़ीरो। तो येस कि हाँ माइनस वन भी इसका ज़ीरो में ही है और टू भी इसका ज़ीरो ही है, ठीक है। देखिए बच्चों इसमें ये वाला पार्ट सिक्स्थ वाला, पी एक्स दिया हुआ है एल एक्स प्लस एम और x is equals to minus m upon L. तो इस टाइप की कैलकुलेशन देख के ना बच्चे पता नहीं क्यों घबरा जाते हैं। अगर ऐसा आता है कांस्टेंट वगैरह तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आप अपने प्रोसेस पर ध्यान दीजिए। आपका प्रोसेस क्या है कि यहाँ पर एक्स के प्लेस पर आपने पुट करना है जो भी दे रखा हो। तो आप देखिए एल का एल और आपने एक्स के प्लेस पर क्या पुट किया, ये माइनस एम अपॉन में एल और प्लस आपका क्या है एम, एल से एल गया, क्या बचा आपका माइनस एम और प्लस क्या है आपका एम, तो ये कितना है आपका ज़ीरो। तो आपने क्या लिख दिया, यस, सिंपल है। देखिए इसके नीचे वाला सेवन्थ पार्ट, इसका सेवन्थ पार्ट में पी एक्स आपको ये गिवन है और एक्स इक्वल दिया आपको minus one by root three और टू बाई रूट थ्री। तो पहले हम किसको चेक करेंगे, minus one by root three को। तो ठीक है, हमने क्या पुट किया, एक्स के प्लेस पर माइनस के वन बाई रूट थ्री। तो ठीक है, थ्री एक्स के प्लेस पर क्या पुट किया हमने, माइनस के वन बाई रूट थ्री और माइनस वन।
और स्क्वायर का स्क्वायर रहा आपका। आप देखिएगा ध्यान से, थ्री का थ्री आपका, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर है। वन का स्क्वायर क्या होता है? वन, और रूट थ्री का स्क्वायर क्या होता है? रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाता है तो क्या है? सिर्फ थ्री है। फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया था मैंने आपको। माइनस वन, थ्री से थ्री गया आपका, क्या बचा? वन माइनस वन। फाइनली आया क्या आपका? ज़ीरो। और ज़ीरो का मतलब क्या हुआ आपका? यस, कि हाँ ये तो है। अब आप क्या पुट कर रहे हैं इसमें? टू बाई रूट थ्री, तो आप two by root three put कर रहे हैं, तो आप देखिए थ्री का थ्री और एक्स के प्लेस पर क्या पुट कर रहे हैं? टू बाई रूट थ्री और स्क्वायर के स्क्वायर माइनस वन, तो कितना है आपका? थ्री, और ये टू का स्क्वायर कितना है आपका? फोर, और रूट थ्री का स्क्वायर कितना है? थ्री माइनस वन, थ्री से थ्री गया, कितना बचा आपका? फोर माइनस वन, कितना? थ्री। तो ये ज़ीरो नहीं है, ये ज़ीरो नहीं है, तो क्या लिख दिया मैंने? नो। सिंपल है भाई, यहाँ तक की बात आपकी यह मुश्किल लग रहा है। और ये एट पार्ट आपका होमवर्क हो गया, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फोर पर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा हुआ है आपका, है ना, लिखा है find the zero of the polynomial in each of the following cases. ये आपको अलग अलग पॉलिनोमियल्स दिए हुए हैं ये सब, ठीक है। और क्या पूछे आपसे इन सब में? आपसे पॉलिनोमियल्स के ज़ीरोस पूछे हैं ना, ज़ीरो ऑफ द polynomial आपसे फाइंड करा रहे हैं वो। तो ज़ीरो क्या होता है ना, ये देखते हैं हम। देखिएगा बच्चों, इजी है। इसमें जब आपसे ज़ीरो पूछा है इसका, तो आप क्या करेंगे, इसको ज़ीरो के इक्वल पुट कर देंगे, पूरे पॉलिनोमियल को ज़ीरो इक्वल पुट कर देते हैं, तो यहाँ से ज़ीरो खुद आ जाता है, यानी कि क्या ये प्लस फाइव उधर जाकर क्या जाएगा, माइनस फाइव, और ये variable की वैल्यू यानी एक्स की वैल्यू ही आपकी ज़ीरो कहलाएगी। इसी टाइप से आप देखिएगा, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ थर्ड पार्ट इसका, है ना, तो थर्ड पार्ट में आपको क्या दे रखा है उसने, P x is equals to two x plus five. तो आप क्या करेंगे इस बार टू एक्स प्लस फाइव को इक्वल्स टू ज़ीरो, है ना, यानी ज़ीरो के इक्वल पुट कर देंगे। अब यहाँ से एक्स फाइंड करेंगे तो टू एक्स, ये प्लस फाइव उधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस फाइव, और एक्स इक्वल कितना आएगा, माइनस के फाइव, और ये टू कहाँ जाएगा, इसके अपॉन में, तो ये इसका ज़ीरो हो गया इस बार। समझ रहे हैं ना आप इसमें, या समझ में नहीं आ रहा बताइए। इसी टाइप से अगर मैं बात करूँ इसकी, जो इसका फिफ्थ पार्ट आपको गिवन दे रखा है, तो फिफ्थ पार्ट में आपका थ्री एक्स क्या दिया आपको, P x equals to three x. तो क्या करेंगे, three x equals to zero put करेंगे, और जब थ्री एक्स को ज़ीरो पुट किया तो एक्स इक्वल कितना है आपका, ज़ीरो अपॉन में थ्री, और ज़ीरो एक ऐसा नंबर होता है उसके इंटू में या अपॉन में कुछ भी आए ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। तो ये इसका ज़ीरो क्या है आपका, एक्स इक्वल्स टू ज़ीरो ही आ गया। एक लास्ट पार्ट में इसका आपको करके दिखा रहा हूँ, कौन सा वाला, सेवन्थ पार्ट। तो सेवन्थ पार्ट का आपको इसमें P x is equals to आपको गिवन में दिया है सी एक्स प्लस डी, क्या गिवन दिया है, सी एक्स प्लस डी। तो आप क्या करेंगे इसमें C x plus D is equals to zero put कर दिया है ना, जो पूरा पॉलिनोमियल था उसको मैंने ज़ीरो पुट कर दिया। अब यहाँ से सी एक्स और ये माइनस डी उधर जाकर, वो प्लस डी उधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस डी, और अब ये सी कहाँ जाएगा, माइनस डी के अपॉन में, क्योंकि मल्टीप्लाई वाली चीज़ कहाँ जाती है आपकी, डिवाइड में ही तो जाती है। बस हो गया।